दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे किस तरह से आप construction site में एक column का Shuttering चेक कर सकते हैं। और आप लोगों को ये भी बताऊंगा, अगर column shuttering सही से नहीं होता है, उसमें एरर रह जाता है, तो आपका column में क्या प्रॉब्लम आ सकता है। देखिए दोस्तों, ये हो गया हम लोगों का एक construction site और ये हो गया column जिसको हम लोग Shuttering किए हैं। दो column आप लोगों को मैं दिखाया हूँ, यहाँ पर भी एक column है, यहाँ पर भी एक column है। तो इसमें ये वाला Shuttering प्रॉपर है, ये वाला Shuttering प्रॉपर नहीं है। तो क्या-क्या चीज़ आपको देखना पड़ेगा हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, हम लोग जो रॉड प्रोवाइड किए हैं, मीन्स स्टील बार जो प्रोवाइड किए हैं, जब पोजीशन सही हो जाएगा, आप Shuttering कर दिए हैं, किस तरह का Shuttering मटेरियल आप यूज़ कर सकते हैं और इसका एरिया आप किस तरह से Shuttering क्वांटिटी निकाल सकते हैं, उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जब Shuttering हो जाएगा, इस तरह का आपको एक स्केल लेना होगा। आप साइड में काम कर रहे हैं तो आपके हाथ में हमेशा एक स्केल रहना या फिर टेप रहना जरूरी है। यहाँ पर आप एक स्केल यूज़ कीजिए क्योंकि इसमें अच्छा मेजरमेंट आएगा, करेक्ट मेजरमेंट आपको मिलेगा। आपको इस Shuttering जो बॉक्स है ना, इस Shuttering box से जब Shuttering कंप्लीट हो जाएगा, इस Shuttering box से ये जो सरिया है, मतलब कि स्टील रॉड है, इसका डिस्टेंस कितना है वो मापना होगा। ये बेसिकली वो लेंथ आएगा जो आप कवर प्रोवाइड किए हैं। जैसे कि column के लिए 40 एम एम का कवर होता है, आप 40 भी दे सकते हैं, 30 भी दे सकते हैं। तो 40 टू 30 एम एम कवर होगा। आपको चेक करना है जो कवर आप प्रोवाइड किए हैं वो स्टील बार से हर जगह पे सेम है क्या नहीं है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर मान लीजिए 40 एम एम आया इस सरिया से। सिमिलरली आपको चारों साइड पे मेजरमेंट लेना है। इधर से भी ले लीजिए, इस सरिया से भी ले लीजिए, चारों ओर आप मेजरमेंट ले लीजिए। जो गैप है Shuttering box का फेस है, अगर साइड पे ये चेक करके देखते हैं पूरा सही है तो step number one shuttering checking complete. दूसरा चीज देखिए, आप तो ऊपर में मेजरमेंट ले लिए, अभी हो सकता है ये column थोड़ा सा टेढ़ा हो और ऊपर में मेजरमेंट सही आया लेकिन नीचे में मेजरमेंट सही नहीं आ रहा है, उसमें कम बेसी हो रहा है। आप तो अंदर में हाथ घुसा के मेजरमेंट नहीं ले सकते, पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए आप क्या देखेंगे, किस तरह से आप चेक करेंगे column इरेक्ट है क्या नहीं है, Shuttering box इरेक्ट है क्या नहीं है। अगर Shuttering box इरेक्ट नहीं होगा, column भी इरेक्ट नहीं होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस तरह से आपको एक प्लम बॉब लेना होगा, ठीक है, जो कि ओलोन हम लोग बोलते हैं, बंगाली में भी बोलते हैं या फिर लोकल लैंग्वेज में ओलोन बोलते हैं और इंग्लिश में हम लोग इसको प्लम बॉब बोलते हैं, ठीक है।
आपको इस तरह का एक स्केल लेना होगा जो स्केल आप यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आप देखेंगे ओलोन के साथ एक वुड का इस तरह का एक पेग होता है, ठीक है। उसके बाद आप जो स्केल इस्तेमाल कर रहे हैं उस स्केल को बिल्कुल सीधा से आप इस जो column box है इसमें लगा दीजिए, इसका फेस में, ओके। ब्राउन देख रहे हैं, यहाँ पर column box का भी कलर ब्राउन ही होगा, लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए मैं यहाँ पर येलो यूज़ किया हूँ, ठीक है। तो आप इस तरह से प्लम बॉब को लगा दीजिए और इसका जो वुडन पेग है ये भी सही से रखिए और आप जो स्केल यूज़ कर रहे हैं उससे ये बिल्कुल पैरेलल होना चाहिए, ओके। तो सूता देख रहे हैं यहाँ पर आप लोग जो सूता देख रहे हैं इससे column box का फेस का डिस्टेंस कितना है आपको मेजरमेंट करना होगा। आप ऊपर में एक ले लीजिए, यहाँ पर भी एक ले लीजिए, ठीक है, मिडिल में एक ले लीजिए, नीचे में ले लीजिए। अगर हर जगह पे सेम आ रहा है तो आप ऊपर में इस तरह से ले लिए। दूसरा देखिए मिडिल में, मिडिल में जो column आप देख रहे हैं इसमें भी आप इस तरह से मेजरमेंट ले लिए। ऊपर में अगर डेढ़ सौ एम एम आ रहा है ये डिस्टेंस, यहाँ से इतना दूर डिस्टेंस आपको मेजरमेंट करना है। अगर इस सूता से इसका फेस डेढ़ सौ एम एम आ रहा है, ऊपर में भी डेढ़ सौ एम एम आना चाहिए, मिडिल में भी डेढ़ सौ एम एम आना चाहिए। और नीचे में भी आप देख लीजिए, यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ पर भी देख लीजिए, हर जगह पे अगर डेढ़ सौ एम एम आ रहा है तो आपका column बिल्कुल इरेक्ट है। इसको कास्टिंग करने के बाद बिल्कुल इरेक्ट column आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर नहीं आ रहा है सही से तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर देखिए वुडन पेग में दिया हूँ, यहाँ पर वुडन पेग दिया हूँ, चारों और वुडन पेग दिया हूँ, इसको थोड़ा सा हटा के आपको फिक्स करना है। अभी देखिए दोस्तों, column जब shuttering हम लोग करते हैं आपको देखना चाहिए वुडन पेग जरूर होना चाहिए। देखिए यहाँ पर मैं चार वुडन पेग दिया हूँ, ठीक है, ये पूरा सब वुडन पेग होना चाहिए, वुडन पेग देना ही होगा। वुडन पेग अगर नहीं देंगे तो column कास्टिंग होने के बाद एक साइड में column एक साइड में बेंड हो सकता है, ठीक है। तो वुडन पेग आप जरूर देख लीजिए। और ये वुडन पेग बिल्कुल अच्छा होना चाहिए, फुल लेंथ होना चाहिए, ऐसा नहीं यहाँ पर टूटा हुआ है और ऊपर में टूटा हुआ है या फिर नीचे पे टूटा हुआ है, मिडिल पे टूटा हुआ है, ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल सख्त होना चाहिए और इरेक्ट होना चाहिए और चारों ओर लगाना होगा, ठीक है। ये चीज़ आप देख लीजिए। और दूसरा चीज़ आप लोगों को मैं बता देता हूँ, देखिए यहाँ पर जो shuttering मटेरियल हम लोग यूज़ किए हैं ये तो पूरा बॉक्स तरह से नहीं आता है, बॉक्स जैसा ये नहीं आता है, ये एक एक साइड का होता है। जैसे कि यहाँ पर एक पोर्शन हो गया, यहाँ पर एक पोर्शन हो गया, इसको इस तरह से फिक्स करके लगाया जाता है। तो आपको देखना होगा इसका मिडिल में इसको स्टैंड देने के लिए यहाँ पर मैं देखिए दिया हूँ, यहाँ पर एक बॉटम दिया हूँ, यहाँ पर एक बॉटम दिया हूँ, यहाँ पर एक बॉटम दिया हूँ। ये क्या करता है, ये column box को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। ये चाहे वुडन का हो सकता है, चाहे तो ये लोहा का रॉड जैसा भी हो सकता है, और यहाँ पर एक स्क्रू भी बहुत जगह पे रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। और दूसरा चीज़, यहाँ पर अगर एक फुल लेंथ होता है तो मिनिमम टू मिनिमम मिडिल में तीन ऐसा बॉटम होना चाहिए, ठीक है। ऐसे बहुत जगह पे स्टील का मटेरियल आता है, मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ उसके लिए वीडियो। स्टील का मटेरियल आता है जो Shuttering के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो ऑटोमेटिकली उस तरह से मैन्युफैक्चर होता है और स्टील काफ़ी स्ट्रांग होता है जिससे column इरेक्ट रहता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ अगर आप प्लास्टिक का या फिर प्लाईबोर्ड का यूज़ कर रहे हैं तो ये चीज़ आपको देखना होगा, ओके। और दूसरा चीज़, आप ये जो Shuttering मटेरियल देख रहे हैं, ये जो column box आप देख रहे हैं Shuttering मटेरियल, इनर फेस में, ये देखिए ये जो इनर फेस है, यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा दूँ, ये जो इनर फेस है, चारों ओर, चारों ओर Shuttering ऑयल जरूर लगा दीजिएगा। Shuttering ऑयल मार्केट में खरीद सकते हैं आप लोग, या फिर बहुत साइट पे अवेलेबल नहीं होता है तो उसमें आप मोबाइल भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हम लोग क्यों देते हैं, जब column का फेस आता है तो उसका जो स्ट्रक्चर होता है बहुत ही स्मूथ आता है, तो इसीलिए हम लोग Shuttering मटेरियल देते हैं। और दूसरा चीज़ क्या है, हम लोग जब डी Shuttering करते हैं वो भी अच्छा से डी Shuttering हो जाता है, उससे कोई डिफेक्ट आने का चांस होता नहीं है। तो ज़रूर आप Shuttering ऑयल प्रोवाइड कीजिएगा, मैक्सिमम साइट पे ये यूज़ नहीं होता है। तो ये चीज़ अगर आप सही से देख लेते हैं साइट में जाके तो आपका Shuttering बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, आपका column कास्टिंग होने के बाद बिल्कुल सही आ जाएगा, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो अगर दूसरों को मदद कर सकता है तो इस वीडियो को आप अपना फ्रेंड सर्कल में, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगला एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।